एवरीवन, एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। ये गाइस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और फिल इन द ब्लैंक्स वाला क्वेश्चन है, ठीक है। मैं इसको बहुत ही इजीली तरीके से आपको बताता हूँ, आप ध्यान से देखना। इसमें क्या करना है हमें, फिल इन द बॉक्स है, इसमें uh, खाली जगह को भरना है और इसमें दो ऑप्शन भी हमें दिया हुआ है इसको फिल करने का, ठीक है। इसमें कह रहा है जो all circles are, all circles are, देखो जितने भी सर्कल्स होते हैं वो क्या होता है, कॉन्ग्रेंट या फिर सिमिलर। गाइज मैंने आपको ये, ये वाला चीज़, ये वाला कॉन्सेप्ट जो है वो मैंने आपको इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ जो आप इस वीडियो को देखने से पहले आप इंट्रोडक्शन वाला वीडियो देख लें, क्योंकि अगर आप इंट्रोडक्शन वाला वीडियो देख लेंगे तो ये चीज़ें अभी मैं जो भी आपको ये बताऊँगा, ये सब क्वेश्चन, ये सब का सब आपको ईजिली समझ में आ जाएगा, कोई भी आपको टफ नहीं लगेगा, ठीक है। तो देखो इसमें, इसमें कह रहा है जो all circle are, all circles are, जितने भी सर्कल्स होते हैं वो क्या होता है, हमेशा सिमिलर होता है। ये मैंने आपको बता रखा है इंट्रोडक्शन में, जितने भी हमेशा कभी भी अगर दो सर्कल होता है ना तो ये हमेशा क्या होगा, सिमिलर होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया आपका सिमिलर, ये आपका सिमिलर हो गया। नेक्स्ट कह रहा है जो ऑल स्क्वायर आर सिमिलर या congruent, all squares are similar होगा या कॉन्ग्रेंट होगा, मतलब समरूप होगा या फिर सर्वांगसम होगा। तो ये भी क्या होगा, समरूप ही होगा, मतलब सिमिलर ही होगा। सिमिलर क्यों होगा, सिमिलर क्यों होगा मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लो मैंने क्या करा, दो यहाँ पर स्क्वायर ले लिया, ठीक है। मैंने यहाँ पर दो क्या करा, स्क्वायर ले लिया, ठीक है। ये दो स्क्वायर ले लिया मैंने, ये भी स्क्वायर ही है, ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है ना, थोड़ा सा, चलो समझ लो ये क्या है, दो मैंने स्क्वायर ले लिया, इसके चारों साइड क्या है, आपस में इक्वल है। तो कभी-कभी ऐसे भी तो हो सकता है ये साइज इसका छोटा है, देखो अगर मैं इसको कॉन्ग्रेंट कहूँ, कॉन्ग्रेंट का मतलब सर्वांगसम का मतलब क्या हुआ, ये फिगर बिल्कुल इस पे फिट हो जाना चाहिए। तो कभी-कभी ऐसे भी तो हो सकता है जो ये मान लो छोटा सा है और ये क्या है, ये बड़ा सा है, ये दोनों स्क्वायर होगा, तो ये दोनों कभी कॉन्ग्रेंट होगा नहीं होगा, नहीं होगा ना। तो लेकिन ये दोनों फिगर हमेशा समरूप हो सकता है, सिमिलर हो सकता है। कैसे, देखो इसके सारे एंगल तो हमेशा इक्वल ही होंगे, सारे एंगल तो हमेशा इक्वल ही होंगे ना, है ना। जैसे मान लो ये क्या है, ये एंगल तो इसके सारे इक्वल है, हमें पता चल गया, लेकिन इसके साइड्स का प्रोपोर्शनल, जैसे मान लो ये दो है तो ये भी दो हो गया, ये भी दो हो गया, ये दो हो गया। जैसे मान लो ये क्या है, ये मैंने आ, आ, जैसे मान लो फाइव कर दिया तो ये भी फाइव हो जाएगा, ये भी फाइव हो जाएगा, ये भी फाइव हो जाएगा। तो देखो इसका साइड्स भी आपस में इक्वल हो जाएगा। कैसे, देखो ये टू बाय फाइव होगा, two by five equal to two by five, ये साइड इसके इक्वल, ये साइड इसके इक्वल और ये साइड इसके इक्वल, सब आपस में इक्वल हो जाएगा, इसका प्रोपोर्शनल हो जाएगा। ये मैंने इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में बता रखा है। तो देखो ये कंडीशन फॉलो कर गया, इसका सारे साइड्स भी प्रोपोर्शनल हो गया और इसके सारे एंगल तो इक्वल है, क्योंकि स्क्वायर के सारे एंगल्स हमेशा 90 डिग्री होता है, तो ये तो इक्वल है। तो मतलब ये क्या हो सकता है, ये सिमिलर हो सकता है हमेशा, लेकिन ये कॉन्ग्रेंट तभी होगा जब बिल्कुल सेम फिगर होगा, सेम एंगल होगा, सेम साइड्स होगा, तभी होगा। तो इसके जो है पॉसिबिलिटीज जो कॉन्ग्रेंट का है वो कम है, तो मतलब इसमें भी आंसर क्या हो जाएगा, सिमिलर ही होगा, ठीक है। अब इसमें कह रहा है जो all dash triangle are similar, all dash triangle, देखो अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल और इक्विलेटरल ट्रायंगल, मैंने आपको आइसोसेलेस ट्रायंगल और इक्विलेटरल ट्रायंगल बता रखा है। क्या होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल का मतलब होता है समद्विबाहु और समबाहु, समद्विबाहु और समबाहु। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल मैंने आपको बताया था, जो इक्विलेटरल ट्रायंगल जो होता है वो इसके तीनों साइड आपस में इक्वल होते हैं, इसके तीनों साइड इक्वल है। तो मान लो दो अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो अगर मान लो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल ही तो सिमिलर होगा हमेशा, क्योंकि देखो इसके बाद ये दोनों ट्रायंगल का क्या है, इक्विलेटरल ट्रायंगल का हमेशा ये 60 डिग्री होता है, 60 डिग्री होता है, अ, एंगल इसका, ये भी 60, ये भी 60 और ये भी 60, सारा का सारा 60 होता है। और इसके साइड्स तो आपस में इक्वल होता है, ये तो मैंने ऑलरेडी आपको इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में बता रखा है। जो, अ, अ, इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है उसके सारे साइड्स इक्वल होते हैं और सारे एंगल भी इक्वल होते हैं। तो ये फिगर कौन सा हुआ, सिमिलर फिगर हुआ, तो इसमें हमें सिमिलर का ही बताना है। तो all dash triangles are similar, तो कौन सा ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल सारे ट्रायंगल इक्वल, अ, सिमिलर नहीं होगा, ठीक है। तो ऑल इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है। इसका आंसर क्या हो गया, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल। नेक्स्ट है जो two polygons of the same numbers, मतलब दो कोई पॉलीगन है, पॉलीगन में मतलब ये स्क्वायर भी हो सकता है, मान लो आप इसी को लेके चलो, ठीक है, यही एग्जांपल है, ये दो पॉलीगन है, तो two polygons of the same number of side are similar, कह रहा है जो ये दोनों जो है ये सिमिलर है, ठीक है, ये दोनों पॉलीगन है, ये क्या है, ये पॉलीगन है और ये दोनों क्या है, सिमिलर है। तो पहला कंडीशन ये कह रहा है जी दियर करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर, मतलब इसके करस्पॉन्डिंग एंगल, इसके जितने भी एंगल है, इसके भी जितने भी एंगल है, ये क्या होता है, इक्वल होता है। अभी मैंने आपको बताया ये ये क्या होता है, इक्वल होता है, तो यहाँ पर ऑटोमेटिक हमें पता चल गया इक्वल होता है, हमें इसमें ऑप्शन देखने की जरूरत भी नहीं पड़ी। Equal and their corresponding sides are, their corresponding, ये जो साइड्स होता है ये क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है, मैंने अभी आपको बताया था, ये इसको हम प्रोपोर्शनल कहते हैं, तो यानी कि ये प्रोपोर्शनल हो जाएगा, इसमें बात खत्म, यहाँ पर आ जाएगा प्रोपोर्शनल, ठीक है, प्रोपोर्शनल हो गया, तो हो गया ये, अ, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के यही, अ, इतने सही थे क्वेश्चन, है ना। इसका मैं, अ, सेकंड पार्ट भी कराता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर टू जो है इसमें कह रहा है give two different example of pair of similar figure और नॉन सिमिलर फिगर। गाइस इसमें क्या करना है, इसका जो फर्स्ट पार्ट है इसमें सिमिलर फिगर का दो अलग-अलग एग्जाम्पल देना है आपको। तो बहुत ही इजी सा कॉन्सेप्ट है। जैसे मान लो मैंने क्या करा, इसका जो फर्स्ट एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एग्जाम्पल वन, ठीक है। तो एग्जाम्पल वन इसका क्या हो जाएगा, जैसे मान लो दो सिमिलर फिगर, तो एक तो सबसे पहले मैंने आपको बता रखा है जो ये दोनों सर्कल जो होता है वो हमेशा सिमिलर होता है, है ना, तो सर्कल हो गया, सर्कल्स, टू सर्कल्स लिख दो यहाँ पर, टू सर्कल्स ले लिया मैंने, ये हो गया। और इसका दूसरा क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल नंबर टू क्या हो जाएगा, कुछ भी ले सकते हो आप। एग्जाम्पल नंबर टू इसका क्या हो जाएगा, अभी स्क्वायर भी हमने पढ़ा था, स्क्वायर से इजीली होगा, हम क्या लेते हैं इसका इक्विलेटरल ट्रायंगल ले लेते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल ले लेता हूँ मैं, ठीक है। ये रहा इक्विलेटरल ट्रायंगल, मतलब इसके समबाहु त्रिभुज, मतलब इसके सारे साइड्स और सारे एंगल्स क्या होता है, ये इक्वल होता है। इसके सारे साइड्स सारे एंगल क्या है, इक्वल है, है ना। इसका नाम दे दो आप ए बी सी, ये हो गया पी क्यू और आर। बहुत ईजी सा कॉन्सेप्ट है। ये दूसरा एग्जाम्पल मैंने क्या ले लिया, टू इक्विलेटरल, इक्विलेटरल ट्रायंगल ले लिया मैंने, मतलब दो समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, ठीक है। जो बच्चे हिंदी मीडियम के हैं उन्हें भी मैं यहाँ पर हिंदी में एक्सप्लेन करते जा रहा हूँ, तो आप देखते रहना। मैं लिखता इंग्लिश में हूँ लेकिन एक्सप्लेन मैं हिंदी में ही कर रहा हूँ, तो आप समझ लेना जो भी हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, ठीक है। अब इसका जो दूसरा पार्ट है, दूसरा पार्ट में क्या है, नॉन सिमिलर। देखो इसमें कह रहा था दो एग्जांपल देने के लिए सिमिलर फिगर का, तो मैंने सिमिलर फिगर का दो एग्जांपल दे दिया। एक तो सर्कल हमेशा सिमिलर होता है और एक ये टू इक्विलेटरल ट्रायंगल हमेशा सिमिलर होता है, तो दो एग्जांपल हमने दे दिया, ठीक है। उसके बाद इसका जो सेकेंड पार्ट है, सेकेंड पार्ट में क्या कह रहा है, नॉन सिमिलर फिगर, ठीक है। नॉन सिमिलर फिगर मतलब जो सिमिलर नहीं होगा, इसका आपको एग्जाम्पल देना है। तो बहुत ईजी है ये भी। आप क्या करो, इसका पहला एग्जाम्पल जो होगा, मैं ये लिख देता हूँ यहाँ पर, इसका जो पहला एग्जाम्पल क्या होगा, जैसे मान लो मैंने क्या करा, एक सर्कल ले लिया और एक ट्रायंगल ले लिया। अब आप बताओ, मैंने बताया था ना, चाहे सिमिलर फिगर हो चाहे कॉन्ग्रेंट फिगर हो, है ना, दोनों में फिगर सेम होना चाहिए। मतलब अगर ट्रायंगल है तो ट्रायंगल ही होना चाहिए, सर्कल है तो सर्कल ही होना चाहिए। तो ये तो दोनों डिफरेंट डिफरेंट हो गया, तो ये नॉन सिमिलर फिगर हुआ कि नहीं हुआ। मैंने लिख दिया यहाँ पर सर्कल और ट्रायंगल, पहला एग्जाम्पल तो हो गया। और इसका दूसरा एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, दूसरे एग्जाम्पल में भी कुछ ले लो आप। जैसे मान लो यहाँ पर मैंने क्या करा, एक स्क्वायर ले लिया, ठीक है, और यहाँ पर एक मैंने ट्रायंगल ले लिया, या पैरेललोग्राम ले लो, कुछ भी ले लो, है ना। तो ये हो गया, एक, एक हो गया स्क्वायर और एक हो गया ट्रायंगल, हो गया दो different different example non similar figure का। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप कुछ भी इसमें सोच सकते हो, कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है जो मैंने लिखा यही करेक्ट होगा, है ना। आप अपने हिसाब से कुछ भी ले लो, दो फिगर जो सिमिलर नहीं हो, दिखने में एक जैसा नहीं हो, ठीक है। समरूप का मतलब होता है जो दिखने में एक जैसा हो, सिमिलर का मतलब समरूप, समरूप मतलब जो दिखने में बिल्कुल एक समान हो, एक समान हो। तो दोनों एक, बिल्कुल भी नहीं है एक समान, है ना। ये सर्कल है तो ये ट्रायंगल है, है ना, ये वृत्त है और ये त्रिभुज है, ये वर्ग है, स्क्वायर को हिंदी में हम वर्ग कहते हैं, वर्ग है और ये क्या है, त्रिभुज है, ठीक है। तो बहुत ही ईजी सा कॉन्सेप्ट था। अब देखो इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड बताता हूँ। ये क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें कह रहा है जो इसमें बताना है आपको ये दोनों फिगर जो है ये सिमिलर है कि नहीं है।
इसमें ये कह रहा है ये दोनों फिगर जो है ये ये रोम्बस है और ये स्क्वायर है, तो ये दोनों फिगर जो है ये समरूप है कि नहीं है। गाइस मैंने अभी आपको बताया था जो दोनों फिगर दिखने में इक्वल होना चाहिए। ये रोम्बस है, है ना, और ये स्क्वायर है, ये दोनों का फिगर का शेप बिल्कुल अलग है। ये ऐसे बिल्कुल देखो टेढ़ा है और ये एकदम बिल्कुल सीधा है, तो ये दोनों दिखने में ही अलग रहा है, तो जाहिर सी बात है ये समरूप नहीं होगा। लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बताता हूँ। देखो ये यहाँ पर दिया हुआ है, जो ये स्क्वायर है तो इसका चारों साइड जो है, चारों एंगल जो है ये क्या होता है, 90 डिग्री होता है। तो गाइस मैंने आपको बता रखा है जिसके सारे एंगल भी आपस में इक्वल होने चाहिए। देखो तो इसमें जो है ये 90 डिग्री दिया हुआ है, एंगल डी इक्वल है ना, या फिर एंगल ए इक्वल 90 डिग्री दिया हुआ है, लेकिन इसमें तो यहाँ तो कुछ दिया ही नहीं है। अगर होगा भी ये तो ये 90 डिग्री नहीं होगा, क्योंकि ये ऐसे तिरछा है, टेढ़ा है, तो मतलब 90 से छोटा ही होगा ये। तो मतलब एंगल ए जो है ये not equal to angle P है, ठीक है। उसके बाद एंगल क्यू जो है, सॉरी एंगल बी जो है, एंगल बी ये not equal to angle Q है, एंगल बी जो है ये एंगल क्यू के इक्वल नहीं है। सिमिलरली एंगल सी जो है ये not equal to angle R है। उसके बाद एंगल डी जो है ये not equal to angle S है, कोई भी इसका एंगल इक्वल नहीं है, है ना। ये कंडीशन तो आपका फॉलो किया ही नहीं। दूसरा कंडीशन देखता हूं मैं, तो दूसरा कंडीशन क्या है, ये इसके इक्वल, इसके इक्वल, इसके इक्वल होना चाहिए, है ना। तो इसका देखो ये सारे साइड्स आपस में इक्वल है, तो ये तो प्रोपोर्शनल हो जाएगा। मतलब अगर मैं one by five by three करूँ, one by five by three, फिर equal to one by five by three करूँ, फिर one by five by three करूँ, फिर one by one point five by three करूँ, वन पॉइंट फाइव है, ये तो सारे इक्वल आ रहे हैं, ठीक है। इसके साइड से इक्वल आ जाएंगे, मतलब यहाँ पर ये S P by D A, उसके बाद P Q by A B, ये तो इक्वल आ रहे हैं। लेकिन मैंने आपको क्या बताया था, जब भी कभी पॉलीगन मतलब ट्रायंगल के अलावा जो भी फिगर होगा तो उसमें दोनों ही कंडीशन फॉलो करनी चाहिए। मतलब इसका जो है ये देखो S P by A D is, ये तो इक्वल आ रहा है, ये S P by A D equal आ रहा है, उसके बाद ये P Q by A B भी इक्वल आ रहा है, है ना, P Q by A B भी इक्वल आ रहा है, उसके बाद R Q by B C भी इसका इक्वल आ रहा है, और उसके बाद एस आर और डी सी भी इसका इक्वल आ रहा है। तो ये कंडीशन तो इसका फॉलो कर रहा है, है ना, ये कंडीशन तो फॉलो कर रहा है। लेकिन मैंने आपको बताया था जो पॉलीगन फिगर में दोनों ही कंडीशन फॉलो करनी चाहिए, तो इसमें तो अभी सिर्फ एक ही कंडीशन फॉलो करा है और ये इसका एंगल तो फॉलो करा ही नहीं, मतलब ये इक्वल ही नहीं है। तो इस तरह के फिगर में दोनों ही कंडीशन फॉलो करना चाहिए, इसमें नहीं कर रहा है, तो मतलब ये दोनों फिगर क्या है, सिमिलर नहीं है। तो these figure are not similar, ठीक है। और यही हमें बताना था ये सिमिलर है कि नहीं है, अभी हमने बता दिया ये सिमिलर नहीं है। तो I hope आपको ये, अ, वीडियो समझ में आया होगा। सारा का सारा क्वेश्चन इसमें टोटल तीन ही क्वेश्चन है। अभी अगले वीडियो में एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन लेके आऊँगा, ठीक है। और उससे पहले मैं थ्योरम बताऊंगा, जो थेल्स थ्योरम है पॉइंट वन बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, वो थ्योरम बताऊंगा, उसके बाद उसका इनवर्स बताऊंगा, दो थ्योरम बताऊंगा, उसके बाद 6.2 एक्सरसाइज कराऊंगा। तो अब फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।